जैसे ग्लुकोस हमें कम हो गया, तो हम नीभू नमक शक्कर का गोल भी देगे, तो ग्लुकोस मिलेगा पर तीन चार गंटे मिलेगा, और बौटल से सीधे ब्लड में डालेगे तो तुरूंत मिलेगा, इस सिस्टम है जिसके काणग ग्लुकोस हमें को रोज मिल रहा है, कैसे मि चाटनी और रोटी खारा उसके अंदर वो भी भी 6 रस ले रहा है यह प्रकर्णदी में छ्यवगर। कटू-तिक्त कसा है, खटा-मीठा नमक क्या बढ़ाता है? कफ़ बढ़ाता है, कड़वा तीख और कसेला क्या बढ़ाता है? पित्त बढ़ाता है, तीनों बढ़ जाए तो वात, गैस बंते हैं, तो ये पुरी जो छे रस है, ये छे रस हम सब्जी, अब देखिए हमारी नमक हम डालते हैं, क्यों डालते हैं? ये छे रस की आवश्यक्ता को पूरा करने के लिए, पस्चिम में नहीं हो, ताल्दी नहीं डाली जाती है, क्योंकि उनको छे रस का ज्यान नहीं था, वो छे रस के फलक आएंगे, तब छे रस मिलेगा, और हम क्यों सब्जी खा तब तो छे रस मीन जाएगा, क्योंकि हल्दी उनको हम कोई कम नहीं है सब्जी में, लेकिन हमारे चुट कूट का भर दिया आगया हमारे पिना हल्दी सब्जी? नहीं पा तो हम जो है ये सबजी के माध्यम से क्रत्रिम तौर से रसायन रोज लेते हैं लेते ही नहीं लेते हैं लेकिन प्रकर्ति में एक और विवस्था है जिसमें लेने की कोई जरुवत ही नहीं और उसी ववस्था से ये बड़े बड़े पेड़ खोब फलते फूलते हैं उनमें कोई ना फंगास आता ना वाइरस आता ना कीट आता क्यों नहीं आता क्योंकि अगर वाइरस केल्सियम नहीं होगा तो रस्यू सकती उसमें आएंगे इल्ली है तो इल्ली और इल्ली आयेगे इल्ली अगर इल्ली आईरन को पचा नहीं सकती तो Ziuray language अगर आईरन होगा चानल को दिडैनल फिक खेत में तो उसमें इली, जँंगल में नीबू होगा, उसमें कुछ नियाएगा इली और आपन लगाए तो यह मोटी मोटी निकल देखागी द्रोण क्यूं क्यों क्यों कि हम प्राकरतिक वयोस्ता हमने खतम कर दी और प्राकरतिक वयोस्ता खतम करने रिख बाद भी क्रत्रिम तोर पर नहीं दे रहें क्योंकि इन्ने दोड में ठाल लिया कि मेरें को jayvik खेती करना है तो नहीं डालना iron आप chemical आप नहीं डालोगे और कमी पोधिन हो गई द्रोडने ठाल लिया कि मेरे को जैविक खेती करना है, तो नहीं डालना आइरन आप केमिकल, आप नी डालोगे और कामी पहुत देन हो गई, तो इल्ली अगर आप केमिकल नी डाल रहे हो, तो जैविक में आपके पास विकल्प आईरन का होना चाहिए, तो प्रात्रीं ब्यवस्ता करनी चैहिए कि नहीं करनी चैहिए और आपको बताने जारहे हूं जिसमें पुछ नहीं करना है और इस संदार लगा पुछस ॏ खालेकर लेक्षदे a जीव ही जीव को जीवन देता है, इस विवस्था का नाम है, इसको रिशी पारासर ने अपनी पारासर सही देता कि पहले अध्याय में अंकित किया, पहला अध्याय पारासर सही देता, जीव ही जीव को जीवन देता है, इस विवस्था का नाम है, इसको रिशी पारासर ने अ मतलब हमको अगर जो है प्रोटीन चाहिए तो दही का बैक्टेरिया देगा खुद मर के देगा हमको प्रोटीन का दही जो मिलेगा जो मक्खन कहलाता है दही का प्रोटीन क्या कहलाता है मक्खन मख्षन यानि क्या वो लेक्टोबेसिस मर गया हमारे लिए मर गया और पूरा का पूरा किसमें कर्णवर्ड हो गया प्रोटीन में उस प्रोटीन उस प्रोटीन को लेने से हम में कोई विकार नहीं आएगा क्योंकि वोग्रोटीन जीवों जीवत से जीवनम के सिधान्त पर गया अगर हमको सहत मधुमक्खी देगी तो उस सहत से कोई सुगर 36 गण में एक परंपरा थी बासी बोरा खाने की अब मैं 30 लिए बोल रहा हूं कि लेको लगता है आप बंद करती हो गया आप सब लोग क्या थी वो परंपरा यही थी जीवों जीवत से जीवनम जीव विक्सित करो खा जाओ सुगर क्योंकि प्रोटीन चाहिए आपको प्रोटीन किसमें आ गया उस चावल में और पानी में और नमक डालने से क्या हुआ मर गया हूं इस पर सोध हो रहे हैं बासी बोड़ा में विदेशों में हो रहा है और जब विदेश से आएगा तो फिर हम सब पढ़े लेके फिर खाना सुरू कर गया है और वो पहले खा रहे थे तो वो घमार थे फूड दो तरह के हैं चलिए फूड मैं कल बताऊंगा जैनी जीवन से भी आपको जैनी जीवन से भी बताऊंगा तो गरेंटी देतो आपका खान पान बदल जाएगा और नहीं बदलोगे तो खाते समय अपराद बोड़ होगा कि देखोस सामने बताया था और मैं गलत गलत कर रहा हूं या पराद बोड़ भी बहुत बड़ी बात है किसी दिन वो सुधार देगा आपको मैं पुना विशाय पर आता हूं जीवों जीवस से जीवना पहुद हे को देखो नाइट्रोजन हवा में कितना है 70% नाइट्रोजन ने हम यूरिया डालते हैं जो यूरिया है और नाईट्रोजन है कितना होता यूरिया में नाइट्रोजन 46% हावा में कितना नाइट्रोजन है परषेण में कोई बताएगा कितना 78 अब सब चटवी से 10 देख सब पड़े हैं लेकीन वो काम की नहीं इसलिए भूल गया जो काम किये हो सब याद है 18% हवा में नाइट्रोजन है और धर्ती अगर 109 degree temperature कम हो जाए धर्ती का तापमान तो ये नाइट्रोजन पूरा पानी में बदल जाएगा और कितना अभी 7 समुद्र है ना उससे 3 गोना समुद्र बनेगा 21 समुद्र बन जाएंगे महा समुद्र की बात करो मैं इतना बड़ा समुद्र बन जाएंगे इतना हवा में क्या है नाइट्रोजन है पर हमारा पौधा नाइट्रोजन के बदल पीला पड़ा है क्यों बड़ा है क्योंकि नाइट्रोजन देनी की जो व्यवस्था है जीवो जीवस से जीवनम उसको हमने कतम कर दिया हमको नाइट् कि अजूर्टो ईक्तर ऐज जो एकिता यह श्ध्यां अजोर्ट हुआ यह इस्वातंत्र जीवान। है इसको बोलते है नाइट्रोजन फिक्सेसिंग बैक्टेरिया बोलते हैं तो आप अगर गेहू लगाते हो तो एजट वेक्टर आपके अहां कि गोटने को bak İk cactus दिता रहेगा करने को भी देता है मतलब होगी तो पोदा सो को माईट्रोजन को अब्सारव और नाइड्रोजन गांकर नाइटरेट फांन में चांइल लाइक बनाना और खाना दोना में अंतर है जैसे हम गेहू खाते कि रोटी खाते हैं अब गेहूँ और रोटी के में इतना संबन्द देखो जवार बाजरा मक्का गेहूं तो गेहूं का उधान तो मैं गलती दिया गेहूं तो भोजन ही नहीं हमारा मतलब अनाज में सबसे निक्रस्ट नियूं को कहा गया है एसेटिक फूड है उसको खाने से एसेट को हमारे अंदर होता है एसेट पैदा होता है तो जवार बाजना वक्का हमने पीसा फिर लोही बनाई फिर रोटी बनेगा उसके पहले तो चूला जलेगा नो चूला जलने नहीं माचिस से यह चूला जलेगा फिर लोही को किया जाएगा फिर उसके उपर तवे में रखा जाएगा दोनों तरफ सेका जाएगा, फिर ठाली में रखा जाएगा, पिर रोटी के साथ कुछ और रखा जाएगा, तब आदमी खाएगा, इतना बड़ा प्रोसेस है, खेती में ऐसे प्रोसेस होता है, नैक्रोजन का नाइट्रेट में बदल दे लूँ, इतना सबन दहीं है, मतलब जीवान उसको ग्रहन करेगा तो उसके लिए जीवानों के रहने की व्यवस्था हो फिर जीवानों के खाने की व्यवस्था हो फिर जीवानों के आक्सिजन लेने की व्यवस्था हो तब तो रहेगा और कुन्वा बढ़ाएगा फिर जब कुन्वा बढ़ाएगा तब वो खीजेगा हावा से फिर नाइट्रोजन को फिक्स करेगा तब वो दे को बिलेगा टीक है? तो मैं अभी जमीन को जिन्दा कैसे करना यह जब बताऊна तो प्रत्रिय बताऊंगा जिवानों कैसे अपके थेुherक में होने चाहिए और जिवानों कहा होते हैं सब गोवर में होते हैं वह भी बताऊंगा अभी आप जिवानों समझे यौतक्स बीस नट हैं अभी पस टो एक तो एजट बेकार दूसरा हो क्या एजोस्पारिलम एजोस्पी रिलम ये ये गेहूं का अगर है गेहूं जौार बाजरा अना तो ये किसका है ये मक्का और धान का गन्य का भी है तीसरा है एसीटो वेक्टर ये गन्य का है गन्य को राइक्रोजन देता है चौथा है राइजोबियम ये ये दलानी सभी दलानी फसनों को नाइक्रोजन देता है यने जो आपने चने में देखी होगी गठाने बनते सोयवीन में ये गठान के अंदर वही बैक्टेरिया है जिसको हम राइजोबियम बोलते हैं वो नाइक्रोजन को फिक्स करके पौदे को दे देता है अब आप कहोगे कि ये चारो जीवाणू बाजार से खरीदना है अभी बाजार से खरीद के सब डालते हैं मैं आपको बहुत कम खर्चे में बीस पचीस रोपिया में बनवा दोगा अभी ये देखके घवरा जाता है आदमी कि इतना जीवाण होगा अभी इसको खरीदो अभी ये ये डियर पे खरीद रहता अभी ये खरीदो पर इसकी भी ज़रुवत नहीं मैं अभी आपको एक सजीव जल बना दूँगा जिस सजीव मैंने नामीश्ति दिया कि उसमें जीवन है आ गए ठीक अब इसके बाद जो है बिटी में आप सब अपने खेट की मिटी की जाँच कियोंगे कितने लोग ने मिटी की जाँच कराई या खड़े करो जरा करवाया रिपोर्ट नहीं आया है हाँ तीन लोग ने करवाया आपके खेट में फासपुरस ज़्यादा होगा गारिंटी में है कि नहीं अती उच्च जितना चाहिए उससे भी ज़्यादा मिटी में है मैंने हज़ार और पांच हज़ार पंसे जाँच कराई नहीं तो में 99% केस में मिटी में उच्च अती उच्च है उसका लख्षण यह है जिन जितने लोगों की मिटी कड़ी है समझ जाओ फासपुरस ज्यादा है क्योंकि फासपुरस के आयन इसे बांद देता है moね मिटी को जैसे फासपुरस ज्यादा होने से थना बन जाता है ना थना बन जाता है वैसी मिटी अगर कड़ी हो गए एक दूसरे से बन घई गई तना जैसे तो समझ ज़ओँ फासपुरस जाता है, तो आप सबके खेट की मिट्टी कड़ी है ना, फास्पूरस जाता है, है फिर भी आपको सिंगल सुपरस्पेट डाना पड़ रहा है, क्यों? है लेकिन वो खाने लायक, उसको खाने लायक बनाने का काम करता है PSB, फास्पूरस को P बोलते हैं, इसको काम करने का PSB, फास्पूरस सल्गुलाइजिन बैटेरिया, ऐसा ही पोटास आप सबके खेत में है, उसको पोटास को सल्गुलाइज करने का, खाने लायक बनाने का काम की PSB करता है, ऐसा ही जो है, जिंक आपके खेत में होगा, अभी बहुत से लोंका भी नहीं भी है, जिंक अमुमन धान क करने का काम कूर करता है, जिंक सल्गुलाइजीन, और ऐसा ही सलफर को सल्गुलाइजीन करने का काम सल्फर सल्गुलाइजीन करता है, यह सारे बैक्टेरिया भी मैं आपको बनवा दूगा यह सब बैक्टेरिया गोबर में होते हैं पर मरे गोबर में नहीं, ताजे गोबर में होते हैं गोबर यह तो कंडे बने यह तो सजीर जल बने, बीच का कोई प्रोसेस नहीं होता है इसलिए ज्यादा गाय पाल नहीं नहीं चाहिए, अगर खेती करना है, दस एकड़ तो एक गाय गाय जादा होगा तो गोबर का यह तो कंडा बनाके और कंडे के मैं कई यूज करवाता हूँ, कई तरह के उप्योग करवाता हूँ अब जहाँ-जहाँ मेरी बड़ी-बड़ी ट्रेनिंग्स हुई हैं, वहाँ-वाँ कंडा बिकने लगा और इसलिए अमेजर भी बेचने लगा, ऑनलाइन कंडा बिकना सुरू हो गया, क्योंकि मैं बहुत सा अवियोग खेती में कंडे से करवाता हूँ बिलकुल, अभी चारी मेना हुई हैं, दो साल में आप देखिए फसल कैसी होती है पाम्ने के खेत में खोलेगा की डेखा हूँ, अभी मेरे खेत में केचवा नहीं, इसलिए बहुत अधी मत्रा में हज़गा हूँ बिल्कुल मिलेगा क्योंकि आप में जावन डाल दिया बगोबर बोबूतर भोड़ बेसन वाला गोल डाल रहा हुज जार लोगोबर बोबूतर भोल के डाल रहे हैं चलिए बहुत बढ़ी आप ठीक अब ये सारे जो जीओं है ये तो हो गए उर्वरक के जिवानों अब आपको फसल को आपके खेत में कोई राक्षस नापन पे कोई सत्रु जीव नापन पे उसके लिए भी बहुत से जीव हैं जिनको कहा किया मानसाहरी जीव अचा मैं आपसे पूस्ता हूँ खेती के लिए मानसाहरी जीव मित्र हैं कि सत्रु हैं अचा पहले बताओ साकहरी जीव जो फूल फल पत्ति जड़को खा जाते हैं वो खेती के मित्र हैं कि सत्रु हैं सत्रू है खा जाते हैं कि फसल के सत्रू है तो फसल के सत्रू है तो आपके सत्रू है कि अच्छा तो मांसाहरी जीव जो फसल को नहीं खाता पर बैठा रहता है भूका प्यासा कि कोई एका साकाहरी जीव आये तो उसको तो वह आपका मित्र है कि सत्रू है मतलब मांसारी जी हो मतलब बिच्चु, साम केकडे केच्वा चीटी भौरे तितली बग, बोलवाली ये मित्र है कि सत्रों है तो आप इनको पालते हैं कि मारते हैं पालते हैं मैं वजद कोई दिखा नहीं कि केच्वा पालता हो कि केच्वा पालता तो मेरे पास आता भी है केच्वा मर गए बताओ कैसे पालो क्योंकि धारना बदल गई ना धारना याने बुद्धी बुद्धी को उनने कन्विंस कर दिया कि मारो तो तब ही काम होगा तो मारने काम ने अपने काम सुरू कर दिया ये तो आप मांसाहरी जीव में आपके जीव के भी चार कैटेगरी होती है एक होता फंगस रूसरा होता वाइरस तीसरा होता बैक्तेरिया चौथा होता कीट और उससे जादा होगा तो जानवार पसुपक्षी पांच इसके प्रकार है तो आप देखिए फंगस में मित्र फंगस मित्र फंगस क्या है ट्राइकोडर्मा फिर मेता राइजियम मेता राइजियम ये खाता है ये दीमत और वाइड रभ को नस्ट करता है वाइड रफ समझते होगे सूड रिला होता है ना घूरे में अच्छा घूरे को उर्जय चक्र रही ये बताना बता रहा हुँ थिर मित्र वाइरस के बाद मित्र बैक्टेरिया मित्र बैक्टेरिया है सूडो मुनास क्लोरोस में ये मित्र बैक्टेरिया जो सूडो मुनास क्लोरोसिंस है ये किस-किस को समात करता है धान में लगता है रस्ट रस्ट जान पर धान में है पुरी धान बैठ जाती है लीचे स्पत्ति सूफने लगती है फिर रस्ट ब्लास्ट ब्लाइट और अल्टर बेरिया ये जितनी बीमारी है धान की ये सारी बीमारी को कौन समाप्त कर लेता है चाट लेता है इसकी लंबी लंबी जीव होती है एकनी सेकड़ होती है ठीक है गन्ना कोई लगाता हो तो रेड रोड गन्ने में जो लाल सलान आता है उसको खतम करता है फिर मित्र जीव मित्र जीव में कौन कुन से एक भावरा है क्राइशो पर लिया क्राइशो पर लिया इसको भावरा लिदेता है और एक क्राइशो पर लिया भावरा और एक गोल गोल सा रेड लेड़ी होता है ये हमारे खेत में ये हों ये होंगे तो भीमारी मानलो हमारे कुछ पौदे कमजोर भी होंगे तो यह फटक नहीं देंगे अगर इलिमान लुआ गई तो यह जो है क्राइसों पर लिया भारा चुन चुन चे खा जाएगा और रश्चु सकीट आगए तो यह बग खा जाएगा सफेद मक्खी के लिए बग और सफेद मक्खी अगर है आपके तो एक वाइरस है मक्खी के लिए एक वाइरस है इसका नाम है वरटी सिलियम लिकौनी वरटी सिलियम यह कौनी वो आपने दिया नहीं है ठीक है बराबर हो रहा है तो यह वरटी सिलियम का स्प्रे कर देगे तो जितने रस्चु सकीट है उन सब के उपर एक बीमारी सुरू कर देगी है यह जीव हमारे खेट के अंदर होने चाहिए जमीन के अंदर जमीन के पहार इसमें से दो तीन चीज नहीं बना सकते क्योंकि यह जो वाइरस है यह निश्चित टेंपरेचर में डेवलाफ होता है जैसे बीवेरिया पेशियाना निश्चित टेंपरेचर में डेवलाफ होता है तो यह भी लैप में ही बन पाएगा हमने कुछ है जो है लेकिन हमने बहुत सस्ते डंसे इसको बना करके देने का भी काम किया है बीवेरिया बहुत सस्ता सुरक्षा भी करेंगे इसी को कहा गया जीवो जीवस से जीवनम और इसको पारासर जी ने आगे कहा जन्तु नाम जीवनम क्रशी क्या कहा ये विवस्था जब आपके खेत में खड़ी हो जाएगी इस विवस्था को कहा जन्तु नाम जीव नम क्रशी जन्तु यानि यही सब जीवान उचोटे बड़े इनका जीवन ही क्रशी है क्रशी और कुछ नहीं है क्रशी यानि ऐसा नहीं है कि जो तो नाम ग्रशी, जो तो उफ्थित अब क्रशी होगी, ये नहीं, क्रशी का एक ही परिवासा है, जन्तु नाम जीवनम क्रशी, जन्तु यने सुक्ष्म और बड़े, इन जीवानों का जीवन पूर्ण कराना ही क्रशी होगी, मेरी पूरी पद्धती में जब आपकी मख खान जैसी हो जाएगी मिटी, तो आपको कुछ नहीं करना है, केवल बवाई करना है, ना कोई जोताई होगी, ना नेदाई होगी, ना गोडाई होगी, ना कोई रासाइनिक, ना कोई जैविक खाट डाला जाएगा, ना कोई रासाइनिक या जैविक दवा डाली जाएगी, कुछ नहीं होगा केवल वो घर जाके सोर केवल फसल काटने जाना और बंपर फसल आए जिसकी गेरंडी उसका भी हम बताएंगे लाज फिर कुछिस करेंगे सबकिए बोजन तए हैं आप इंधने असको खेद बना दिया तो आप की खेद से प्रेयास करेंगे कि बचाएं। लेकिन मलेरिया क्यों होता है अगर यह हमको पता नहीं होगा तो बार-बार मलेरिया होगा कि नहीं होगा। तो अभी एक खेत जिस कंडिशन में पहुची क्यों पहुची इसको समझना जरूरी है। तब फिर मैं आपको जिवानु बताऊंगा कि जिवानु जो है कैसे डावा जाता है। अभी खेत में जिवानु क्यों मरे इसके पहले मैं आपको बता रहूं कि जिवानु हमारे क्येत में कीटणू कैसे पहुचे। जैसा कि मैंने बताया गोरे की गोबर खाधी किसान को बरबाद किया है कैसे किया वो समझिया अभी रोच का जो गोबर निकलता है उसको किसान एक गड़े में डालता है और इसमें डालते जाता है इस घूरे में आपको एक जो है सफेद कलर का इंदा दिखाई देगा ऐसा यह क्या है यह वाइट ग्रफ है यह वाइट ग्रफ सफेद दिखता है पैर से कुछ लोगे तो फट जाएगा यह अंडे बच्चे अपने परिवार से कुछल से रहता है क्यों क्योंकि गर्मी इसके लिए अनुपूल है खेत में अगर जो है कोई पानी आया और गर्मी बढ़ी तो आप देखते होंगे बहुत सी हमारी जो है फसले उकटने लगती है असल में यही शक्री वजातर कुटरता है अगर लाइन से कुटरा हुआ दिखे यह बीज बीच में एक कुटर एक पौदा सही अस्वस्ता एक पौदा सुक्रा है वाइड गरभ कई काम है फिर इसके अंदर और क्या होता है इसके अंदर होता है फंगस सफेद और हरा कलर का फंगस होता है फिर और क्या होता है इसमें होते भुनगे मक्या और क्या होता है और इसमें होता है इसमें और कई तरह के कीट भी होते है इन सारे कीटों को सब को उठा करके किसान कहां डाल देता है खेत में मतलब जिनको खा करके ये पंगस वाइरस वाइड़ ग्रफ बढ़ रहा है ये असल में गोबर डिकंपोस प्रकरती किसी को स्थाई नहीं रखते डिकंपोस करती है अगर जीवित है तो कोई और डिकंपोस करेगा मरा हुआ है तो कोई और करेगा ठीक है दूसरा अगर जो है गर्मी है तो कोई और जीव करेगा और ठंडा है तो कोई और करेगा पर कोई भी चीज स्थिर नहीं है सब अब घटित होती रहती है कोई ना कोई जीव तै कर दिया अब घटन करने के लिए किसना किसी जीव को पैगर दिया है अब आप देखिए ये है इसको ले जाके किसान ने खेत में डाल दिया खेत में डाला तो वहां क्या बढ़ गया क्या बढ़ गया दीमक बढ़ गया और दीमक को खाने के लिए कोन आ गया कौन खाता है दिमत को कौन खाता है सरीश्रप याने छिपकली और साप फिर इनको कौन खाता है बिच्चू और केकड़े और बिच्चू और केकड़े बिल बनाते हूं इन बिलों में कौन खाता है चुए और साप खाता है फिर आप देखिए ये गोपर अगर गीला हो गया खेत में गया तो कौन खाता है उसको गीला होने पर वो सुखा होने पर तो हो गया गीला होने पर केच्वे खाते कौन से केच्वे लाल वाले केचुए जमीन के उपर वाले वो हमारे काम के नहीं है जो जमीन के उपर उपर चलते ना लाल मुंडी रहती है वो काम के नहीं हमारे वो केचुए आ गए और इन केचुओं को खाने के लिए कौन आ गया मेंड़क आ गया और मेंड़ को खाने के लिए सांप आ गया और इसको सांप जो है पाद में कहां पल गए दिलों में तो इस तरह का पूरा अच्छा दूसरा इसमें जो जितने भी रहे खर्पतवार के बीज खर्पतवार के बीज भी किस से जाते हैं? घोरे से अभी बताओ आपकी खेट में फंगा सो जाएं बाहरा सो जाएं जड़ों कड़ जाएं बीमारी लग जाएं तो किसान क्या घाड़े? फाइदे में रहेंगा क्या? सबसे बड़ी बीमारी तो सबसे बड़ा घाटा तो बीमारी से है बीमारी ना है तो किसान तो ऐसे ही तक जाएं बीना यूरिया डीएपी के कुछ ना कुछ तो होगा पर बीमारी हो जाएंगी तो कुछ नहीं होगा तो सारी बीमारी का जड़ घोरे का गोबर है जो सुरो हुआ यूरिया डीएपी ने इस बीमारी को बढ़ाया है इसलिए आप जो है या तो ताजा गोबर का यूज करें या कंडा बनाएं या घर लीपने में उपियोग करें ये गोबर का क्या उपियोग करना है गोबर का बहुत बड़ा महत्र है आप देखिए हमने मोबाईल में गोबर का छोटा सा चिप लगाया है अगे दिखाऊंगे आप ये ये चिप लगाने से जो है मोबाईल चाहे हम जेब में रखें चाहीं रखें इसको फरक नहीं पड़ने वाला हमको वीरेंदर जी के मोबाइल में थोड़ा बड़ा है ये अगर होगा तो ये सभी तरह के जो है मोबाइल का रेडियेशन उसको सोक लेता है जीरो कर देता है रेडियेशन ये हम वैज्ञानिक तौर पे सिफ्द भी कर सकते हैं इसलिए अपनी मोबाइल में ऐसा चिपना भी बनाओ तो छोटा सा जो है गोबर का टुकड़ा चिपका के और उपर से सेलो टेप से चिपका लो अल्य था आपके लिए ये मोबाइल घातक है हाँ कंडे की तो बात करो पतला कंडा चिपका लीजेशन को पर हाँ ये बना बनाए मिलता भी है सब हमाई ने जब से हमारे सब व्याख्यान सुरू है तो लोग ने देप इन्हों ने ऐसा वाला बन वालिया हाँ ने गोबर नहीं सुखाईये और चिपका की उपर से सेलो टेप लगा दीजे मोबाइल का हर रेडियेशन जीरो हो जाता है हम इसको मसीन से भी दिखा के आपको बता आप मसीन एक आती है रेडियेशन जाचने का आप मोबाइल के पास ले जाए तो बताने लगेगा 30, 40, 50, 200 फिर गाय का गोबर गाय का गोबर को हाथ में लगाईये और एक्सरे मसीन में ले जाके एक्सरा कीजिए कुछ नहीं आएगा काला होगा इसका मतलब गाय का गोबर एक्स किरणों को भी सोख लेता है हमने अभी गाय के गोबर के ना कहीं गहने बनाएं मैलाओं के पहनने के लिए पुर्सों के पहनने के लिए माला गोबर के हाथ के जिस जो गोबर जिसके टच में रहेगा उसको अल्ट्रा वाइलेट किरणे कुछ नहीं करेंगी उसको क्योंकि अगर हमारे सरीर में अल्ट्रा वाइलेट किरणा आएंगे तो सोख लेगा और इसलिए अमने बाला मैलाओं के लिए बनाएं के पहने और मेरे जहां ज को अगर जो है सो समझा दूं और महिला नहीं समझेगा तो घर में जाके दो चार बार टोके का उस बस सांथ हो जाएगा लेकिन महिला समझ गई तो लेकिन है फिर हो जाएगा हो सब घर का खान पान रहें से सब बदल जाएगा इसके लिए जैविक जीवन सेली का विज्ञान ने तो क्रशी है इसलिए आपको बता रहा हूँ है जैविक जीवन सेली का विज्ञान होता है तो महिला पुरस दोनों अनिवारे हैं मेरी टेटिए फिर गोबर में और क्या है गोबर में सभी तरह के जीवों की उत्पत्ति गोबर से होती है, अधे को सूखा गोबर है तो यह सब दीमक से लेके चुए तक पहुंच गया, यह इकोलाजी बनी कैसे, गोबर से सुरू है, इसलिए गोबर को कहा गया, कि 33 करोण, 33 करोण देवी देवता, करोणी और कोटी होते हैं, 33 प्रकार के देवी देवता, सब गोब वो जो मैंने जीवाणों जितने बताये थे, वो सब गोबर से मिक्सित हो जाते हैं, जो लक्ष्मिया ने अन्न पैदा करने वाले सारे जीव किसमें हैं, गोबर में, आप गोबर कहीं ऐसे जो है, गिरा होता है, तो आप देखें, नीचे से कितने नीचे से कहीं जीवा जात केच्वे को चीटी खा जाती है क्योंकि केच्वे का कर्म क्या है मिट्टी को खाना ऐसे चलना ऐसे चलना नहीं ऐसे उपर उपर इसलिए जो है और ओपर के जो कंडे बनते हैं उन कंडों को इसलिए स्री कहा है वेदों ने स्री किसको बोलते हैं अपन जिसके अंदर असी मूर्जा है विश्म को हमने स्री कहा है लक्षमी को स्री कहा है अन्न को स्री कहा है धन को स्री कहा है जिसके अंदर असीम उर्जा है तो यह गोबर का कंड़ा जब जलता है विदीवत तकनीक से, विदीवत योग से जिसको हम बोलते अगनी उत्र अभी मैं अगनी उत्रग अभी बाद में बता रहा हूँ पहले मैं आपको बता रहा हूँ ताजा गोबर आप गाय का गोबर सूर्योदय के पहले उठा लिजे नहीं जैसी सूर्योदय जो है या सूर्योदय हो रहा है तो उठा लिजे जैसे जैसे वो हवा के संपर्ग में आता जाएगा ठीके न उठा करके धक्के रख दीजे कोई कीट उसमें ना है और उस गोबर से आप जो है एक हमारा फार्मूला है जीवामरत वो बनाए है सजी उजल बनाए है जीवामरत भी बना सकते हैं पर जीवामरत में दो दिन बाद दुरगंध आता है और अपना कंसेप्ट क्या है सुगंधिम पुष्टिवर्धनम दो दिन तर जीवामरत का उपयोग कर सकते हैं और जीवामरत में हार्मोंस की मातरा जाता है इसलिए इस्प्रे में उपयोग करना है क्या है जीवामरत और सजी उजल पहरे लिखे सजी उजल ये ताजे गोबर से हमको करोडो बैक्टेरिया पैदा करना है उसकी प्रक्रिया का नाम है सजीव जल 10 किलो गाय के ताजे गोबर में पहले उपर लिख लिखे 200 लिटर पानी 200 लिटर पानी में 10 किलो गाय का ताजे गोबर 10 लिटर गोबर 10 किलो गुड़ एक किलो गही और 100 ग्राम बर्गत या पीपल के नीचे की मिट्टी ये डाल करके रख देजिए और सुबे साम इस पे सीधे हाथ से डंडा चलाईए बर्दर पीपल के नीचे की और मिट्टी खोद के रिए ऐसे जाडू जैसा लगा के निकाल लिए फिर उस मिट्टी को डालना है उसके अंदर असंख है जीवान ने खोदना ने खोदना ने पहर आपने पत्ता हटाए और हाथ से एक मोट्टी तो चाहिए कोई बहुत जादा तो चाहिए निए नहीं जीवानों नहीं मरते वो डार्मेंसी में जाते हैं समाधी अवस्था में हाँ यह जो अपना सजीव जल है इसको छाओं में रखना है नहीं मिट्टी डार्में उटार्मेंसी में चले जाते हैं किस बढ़ देंडा से खोलना है सीधे सीधे आईसा गड़े की दिशा में दो तीन में नौ दिन तक रखना है इसको और दसवे दिन एक एकड़ में सुनेजी आपके इसमें कौन लिख रहा है हां सजीव जल पूरा लिखे ने तो एक एकड़ में सीधे पानी के साथ मिलाकर पैलाना है हां पूरे 200 लिटर को हां उसमें कैसे करेंगे देखो उसके लिए क्या करना हमने जो 200 लिटर का ड्रम है न उसमें टोटी लगा दो छे इंचुपा और बढ़िया रोश्डेंदा चलाएंगे बैक्टेरिया चुकि उसमें बहुत डेवलफ हो जाएंगे तो क्या होगा और जिसतीनँ को निकालना हूं उस दीन आमने टोटी खोल दिये बिना हिलाएं और उसे किया लगा दिये मच्छरदानी का तुकड का लागा दिये और उसके बाद जो है उसमें सटक हमने जो एक आदम नीचे बात्र में गिराएंगे और वो जो च्छादा हुआ उसको कपड़े से छान दीजी यह नीचे एक छोटी टोटी और लगा दो छोटा ड्रम लगाके उसमें कपड़ा लगा दो चेंज उपर उसका गाद आएगा इसमें बैठ जाएगा उपर उपर का छान के आजाएगा ऐसा कर लीजिए और ड्रिप से दीजिए हमारे यहां क्या है एक जो है इस पर फटलाइजर अप्लिकेटर भी बनाया गए ठाई से तीन हजार का वो जैनेरी के सन का इत्ता बड़ा नी आता हो जो पानी को जो है सक करके रोग के रखता है उसके साथ दे देता है तो इसकी वीडियो धिखा दूगा उसको नाम दिया फटलाइजर अप्लिकेटर फटलाइजर अपिकेटर विगोग अपने उसमें लगा दी ट्यूब बेल में और उसका जो एक सिरा है सक करने के लिए वह जीवा सजीत जल्में डाल दीजिए क्लियर होगै सभी फसल में डालना है नई हर सीचाई में डालना है किती सीचाई पानिच रहता है हाँ तो हर जो है द्धान में बन्दरा दिन में डालिये करें गाय के अधिया writing से जानुज का फैस्ट का अगर मही less का तो मैं बता दूंगा किसमें बैस कर गई महीं मानने हैं किछे ना जो भी गोवर गोव मुतर की बात करो सब गाए के बस ऐसी हाँ से डाल दो फैला दो हाँ मेड में खड़े हो के फेक दो बल्टी बल्टी बर के ये कोई खाद आई नहीं कि एक जगा रहे गए ये तो बैक्टेरियर बेस्टे फैल जाएगा अपने आते हैं सब्जी में कर तो चलाना इसकी है कि लगाते हैं कि तमाटा रुटे से जो उसके घ्रीक में सभी में शिचाई में डाला राव मेरेंदर जी वह आपके उस परचा रखा है मेरा अलो कि सबको बाढ़तो एक एक कि यह मैं छपाऊ परचा भी आपको उपलब्द करा देता हूं ठीक तो यह सजीव जल हुने बना लिया हां तो पीटर से पानी निगलेगा तो पानी तो प्रको निगलेगा नहीं दो सब पूरा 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 सब घुल जाएगा कि वल दूद तो घुल जाएगा क्या सब्सक्राइगा बनेगा बस उसमें एक ग्राम में एक एमिल में वी सलाख एचुटबेक्टा बीसलाख ट्राइगोडर्मा बीसलाख सुडोमुनास और वीस लाख एजट बेहतर एक एक मेल में असी लाख जीवानों एक मेल में हो जाएंगे नौ दिल में और उसमें मीठी खुस्बू आने लगेगी अधी लिएहयरे से ख्राब हो जाएगागा नाइं बंद्रा विजदिन भी लखो गई तो ख्राब नी होगा लेकिन उससे ख्राबना पूर बारो जाए गारे में ब्लास्टिक में या मिटी में या जा ए truck में नौहानो रखना ने हाँ लोहिक ड्रम में नहीं रखना है नहीं हाँ हाँ धाक के रखना है कोई मक्खी वक्खी ना गिरे मक्खी गिर जाएगी तो उसके पेट के जो जर्म से वो भी ड्यवलप होना सुरू हो जाएगी कि अधिन में तयार हो जाता है दस दिराल करना पड़ेगा अभी अगर ऐसा आपको लगता है तो दो तीन दिन रखना और पूरे अधिन से दोशोलीटर एक बार में मध डालो 30-40 लिटर डालो और पानी मिलाके तो रूटीन में जलता रहेगा आड़ दस दिन में चलाते रहू यह एक एकड़ का है 200 लिटर आत वही बोल रहा है दस एकड़ के दिए दस ड्राम बनाना पड़ेगा बोल रहेगा हर नौ दिन में तयार हुता रहेगा न अल्टरनेट तयार होगा कोई जरुत नहीं हर अपते की 15 दिन परियापत है हाँ जब भी सिचाई देते हैं चलाना है सिचाई किमते बार देते हो तो आप ये समझाओ कि चार बार देना है आपको अब दूसरा लिखे अब घटक जीवानों होन अब घटक एक जो है भारस सरकार की ओर से एक बीस रुपए में एक जो है डीकंपोजर की सीसी दी जा रही है इनको पता होगा सोनी जीकों नहीं पता है अब होता है हाँ तो वो क्या है वो सीसी आप बल्ग में बुला लो और दो सो लिटर पानी में एक सीसी वो डाल दो पुरा हाँ वो इक सीसी बीस रुपए की यह सब पानी में नहीं यह दूसरा गोल बन रहा है यहार डूसरा गोल बन रहा है इसका नाम है अब ग धक जीवानौ गोल डाल दीए, अब घटक जीओ, Decomposer की नाम से आता है, Decomposer, और इसमें 2 kg गुड़ घोल दो, 2 kg गुड़? आ, केवल CC और गुड़ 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 लाई, बस, अच्छ, कुछ नहीं कर दो, बस और कुछ नहीं, कोई भी क्वालिटी का डाल दो, chemical गुड़ आजकल बहुत आते, जितना हो, without chemical हो तो अच्छा है, हाँ, 200 लिटर पानी में डाल दो, हाँ, बस, बस, तीन दिन, चार दिन, अधिक से खुब से खुब साथ दिन, तीर से साथ दिन के बीच में, मठमेला जासा हो जाएगा, मेठमेला समंझ रहे हो nnoc? मठमेला जासा कलर हो जाएगा, तब इसको एक एकड़ में, इसको भी जलमील पे डालना है, सी चाहि के पानी के साथ में लाकर, गूर कुछ नहीं का उब साथ आते, बस, और कुछ नहीं है मार्केट में अविलेबल लेकिन मार्केट वाला 200 रुपरम पड़ेगा आपको वीरेदर जी है अपने बीच में इनका नमबर अभी हम लिखा देंगे ये आपके कोडिनेटर रहेंगे जो चीज आपको जरुवत है मुईया कराएंगे पर आपको अग्रीम इनसे डिमांड और अग्रीम पेशा आपको देना पड़ेगा अब इसको क्या है इसको जो है एक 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 जमीन पर डाल देना है ये डालने के 25 तीज दिन में आप छोटे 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 ऐसे ब्लैक के स्पॉट दिखने लगेंगे और जैसी ये जो है आज लगबख दो साल में दस बार डालना है इसको जमीन सुधारने के लिए अभी जमीन सुधारने का अलग से मैं पोर्स लोगा तो आपकी पूरी मिट्टी एकदम ब्लैक हो जाएगी अगर दो मत मिट्टी होगी तो उसमें भी जान आ जाएगी साल में दस बार दो साल में दस बार फिर ये इसको जो है ठीक हो गया पाणिश करी जान आ? पाणिश कर देका? नहीं साल में हो जाएगी पाणिश स्भानी बदालना है बदोगों से पाणिश के लिए खो कर दो कि अधर खड़ेत अभी डाल दोते हैं यह जमीन उजारने के लिए उसको डिकंपोस करने के लिए कि लिए विशेश तरह के डिकंपोसर है जो लैब में गॉर्मेंट बना रही है और अभी हमारे अग्रा पर मैं राष्टी जेवी खेती परियुदना में भी हूँ हमारे अग्रा पर भी उन्होंने इसको पब्लिक को दे रहे हैं आप इनको मैं पता दे दूंगा अगर बैल है तो आदा बैल को गोबर आदा गाय का चलेगा पर गाय का चाहिए ठीक अब नेक्स्ट हो गया अब लिखिये भूमी को सजीव बनाने की प्रक्रिया भूमी को सजीव बनाने जीवित करना जीवित करना जीवित करना अभी भूमी लगबग मर गई है तो भूमी के संदर में का यासमिन भूमियाम जीवा नास्ति सा भूमे नास्ति जिस भूमी में जीव नहीं है जीवाणू नहीं वो भूमी ही नहीं यह तो उसको बंजर बोलेंगे या बर्ब का पहाड बोलेंगे तो वो जीव खेत में आने चाहिए यह जीव के लिए जो है हमने सजीव जल बनाया अच्छा कितने आने चाहिए भूमी में एक ग्राम मिट्टी में कम से कम बीस लाक जीवाणू होने चाहिए इसको साइंस की भासा में बोलतें सी एफियो कालोनी फार्मिंग यूनिट किदनी यूनिट होना चाहिए बीस लाक बीस लाक यूनिट होना चाहिए ग्राम मिट्टी में तब आप वो जैवी खेती कर सकते हैं उसमें अब जीवाणू बढ़ाना है तो वहां कार्बनिक मेंटर उनके खाने के लिए जगा चाहिए हवा अंदर जानी चाहिए तो कार्बनिक मेटर बढ़ाने के उपाय लिख लो कार्बनिक मेटर नहीं का जो सूखा पत्ता होता है ना जो जो खाद में तब्दील हो जाता है वही कार्बनिक मेटर है तो अब क्या हो गया कि कि इसके लिए क्या करिया कि 20-20 कुइंटल गोवर खाद दो साल में पांच बार एक खेक में डालिये 20-20 कुइंटल कमपोस्टेट गोवर खाद लेखो यह वाला गूरे को गोवर अप्रम में डालना कमपोस्टेट हाँ नहीं जो बिलकुल चाय पत्ती जैसे रहे अभी मैं बता दे रहाँ कमपोस्ट बनाना गुर गुरादा अम इस बस्टेट बस्टित हाँ नहीं जो हाँ अब यह जो है इसको decompose कैसे करते हैं वो मैं आपको बता देता हूं लगब दो डाई फिट की उचाई में कित्ती फिट उचाई है और फैला कि इस पे पहले पानी दे दिजिए क्या करिए पानी सिचाई कर दो सिचाई के बाद क्या करना इसमें ऐसे ऐसे छेद बना लो जब ठंडा हो जाए तो पास पास बना ना मैं दूर दूर ऐसे छेद बना के इसमें अब घटक गोल डाल देना कुनसा गोल? कुनसा गोल डालना है इसमें? अब घटक गोल बता दिया ना मैंने? पिर अब घटक गोल डालने के बाद इसको ठक देना पत्तों से किसी भी ऐसी चीजों से या अगर घटकते ना बने तो छाओं में करना फिर ये करने के बाद क्या करना कि उसके बाद जो है ये 30-35 दिल में डिकंबोस हो जाएगा फिर इसके बाद इसको फहोडे से मिक्स करते रहना और सजी उजल डालते रहना इस पर हाँ सजी उजल डालना है और सजी उजल डालने के बाद हपते 15 दिन के बाद 20 कुंटल प्रतियेकड की दरसियेकड में फेख देना बना लोगे खाद बिल्कुल चाय पत्ती जैसी बन जाएगी ये खाद फिर ये धाइफिट गोबर के लिए हाँ धाइफिट गोबर के उचाई इतनी तब हुझ रहे पस लंबाई चोड़ाई सब अपने हिसाब से का उचाई बस जाता ने ले लेना दो से डाइफिट नहीं कि लगवाग पैतालिस दिन चाउं में रखो किया हां उसको उप्योग करके बना सकते बड़ लेकिन क्या है उसको फिर इतना दिन उसमें तो आप सीधे डिकंपोज जालो और आट-दस दिन बास सजीव जल डालके केप में फिक दो कुछ मतलब ऐसा रहता नी सका रातना कनका रातना पस तीस दिन बाद एक ही बाद पुरजना है चलो लिख लो धाई फिट की उचाई से गोबर को फैला दो गोगर ताजा नहीं नहीं ताजा नहीं एक महीने डेड़ महीने पुराना कम से कम है प्राली में बीस को इंटल हो जाता है इस एक प्राली बता दिये तो तामले वालाव शिश्टम को और दो ट्राली करो आप दो ट्राली अब घैटक जीवानों गोल डाल दो फिर पैतिस दिन बाद खाद को पलटते विए सजीव जल मिला दो जीवानों फूर डालने के बाद को मिक्स करना है नहीं फिर डख्या रखना है पैतिस दिन तीस से पैतिस दिन डख्या है हां पिर दो सो लिटर सजी उजल डालकर मिक्स कर दें फिर से मिक्स कर दें फिर पंद्रा दिन बाद एक एक रखेत में बुरुकाओ कर दें वो आई ये जुताई के पहले हाँ एक एक रखेत के लिए हाँ एक एक रखेत के लिए हाँ खड़ी फसल में भी दप्पूर्पाओ कर सकते है हाँ इसी तरह की बनाके कर लो हाँ इसी तरह की बनाके कर लो हाँ अब दो ट्राई होगा तो लगबग वही लगबग साथ आठ फिट लंबा और चार फिट चोड़ा आठ नहीं दस फिट लंबा और शे फिट चोड़ा करके अच्छा ने को दिकत नहीं पार्शाद में बना सकते हैं पर अच्छा नहीं बनता बार-बार पानी पड़ता है न तो नहीं बनता बार्शाद के पार्शाद के दोनों बना लिए? कोई केस्चन अभी हां अब लिख लो ये अब ये आपको दो साल में कम से कम ये आपको एक फसल में दो ट्राली लगपक दो साल में दस ट्राली डालना है और ये इसके बाद जीवन में फिर कभी नहीं डालना वह इसलिए कि आपका कार्बनिक मेटर कम है ठोड़ा जमीन में बढ़ जाएगा फिर तो के वाल जावनी डालना है और ये अगर दस ट्राली भी डालना तो भी एक उपाय है मेरे पास उसका नाम हरी खाद लिख लो एक परशंट कार्बनिक खाद बनाने का दूसरा उपाय एक परशंट कार्बनिक खाद जमीन में बनाने का दूसरा उपाय आप लिख लो पचास किलो सन बीजा या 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 मिक्स हरी खाद के बीज मिक्स हरी खाद आने क्या होगा जैसे जोहार है दो किलो मक्का पांच किलो बाजरा दो किलो अना उड़द मूंग लोकी गिंकी जिसके भी भी जवाप के हाँ सब एक एकड़ में फेग देना और उगा लेना जब उग जाए तो दीस पैतीस दिन बाद रोटावेटर से जमीन में उसको गड़ा देना देचा भी इसी के जैसा है सन के जैसा है तो अपने अंटा से कर ले ना घना सब को ज्यादा घना ही वो ना क्योंकि कारबनी पैटर अपनों जमीन पगड़ा ना है ये तीन बाद गड़ाना है केवल आपको दो साल के अंदर से तीन बाद उसके बाद जीवन में कभी ये सब काम करनी जबरत पड़ेगी नहीं सही बोले है धान के समय में जूर में बहुत अच्छा बन जाता है लेकिन बाकी समय भी कर सकते हो आप फिर सडाने लिए आपको सिचाई करनी पड़ेगी एक दो बार ऑंड़ंत जाएगा समग में तो फुरा फड़ जाएगा उलो एक क्या है कि हमारे आंकिसान तो क्या कते मिno अच्छा गवाता हूं इसी जन When और मक्का को क्या करते हैं, मक्का हरी मक्का तोड़े, बाजार में बेच दिये, क्योंकि हमारा मक्का नहीं है, हमारा हरी खाद है, और रोटा वेटरा से उसको जमीन में तबाह देते हैं, उसके बाद अब घटक जीमाड गोल कंटेनियो दो-तीन बार डालो, डिकमबोस हो जाएगी, और मक्का की फसल ये भी हो जाएगी, हाँ, इस वार जैसे हम हरी खाद डाले हैं, तो अगले जून में फिर कर लो, और 20-25 को डंग ओबर खाद डाल दो, तो हो गया, अब उसके बाद क्या है, कि ये एक काम तो यह हो गया हरी खाद का, दूसरा काम है आपको, कि मैं अभी मतलब मिट्टी को जिंदा करने तकनीक बता रहा हूँ, समयाओ दिया दो साल, कितना साल, दो साल में आपकी मिट्टी में कम से कम दस बार जो है, आप सजीव जल डालना है, इचे इदर कर लो, एरो लगा के, दस बार सजीव जल, दस बार जीवानू अभगटक जीवानू गोल, अभगटक जीवानू गोल, आप्रती एक रवता रहा हूँ, सब यह, ठीक है, पाँच बार पंचेगवे गोल, पंचेगवे गोल, आपके परचे में हैं पंचेगवे गोल, और पाँच बार माई को रह जा, माईको राइजा की फिल्म दिखा रहा हूँ, अभी मैं, माईको राइजा जमीन से पंद्रा फिट नीचे जाके पानी लेके आता है, पाउदों को पानी देता, इसलिए खेंती का हनुमान कहता हूँ उसे मैं, और ना केवल फासपूरस पोटाज देता, जिंग सर्फर सर्व लाके देता हूँ, मुझे नहीं पता, मैं तो वहाँ गया था आसाम, क्या हूँआ वहाँ नेचुरल इतना बढ़िया है, पहाड़ पहाड़ है, तो पत्तियां खूब गिरती हैं, वो जमीन में दबती है, आट में वहाँ के ख्लाइमेट ही है, जाई दिखेती लाए, जरुवाती नहीं वहाँ पर, पानी दिखेते रहंतर, वहाँ कभी बिगाड़े ने पराने ही पड़े, जहाँ, यह दो साल में, और इसमें और लिखो अब, कमसें पांच बार स्वाहिल हेल्थ कंडिशनर, पांच बार, यह जो फास्पोरस के कणा है ना, एक दूसरे से जोड़के मिंटी कड़ी हो गए, उस संद्रचना को तोड़ता है, स्वाहिल हेल्थ कंडिशनर, हाँ, नहीं वो बना नहीं, यह तो खरीता पड़ेगा, असल में इसमें 13-14 तरह, इसके आप टेक्निक का नाम है, जीपी ए हंड्रेट, इसमें टेक्निक लिख लिजिए, इसी टेक्निक का आपको स्वाहिल एर्थ कंडिशनर टालना है, जीपी ए हंड्रेट, हंड्रेट, इसमें क्या है, सो तरह के बैक्टेरिया होते हैं, और यही बैक्टेरिया मिट्टी की संरचना को तोड़ने में काम आते हैं, इसको आप सजीव जल के साथ मिलाके, एक इकड़ खेत में डालें, यह मिल लिख लिजिए, किसको डालें, स्वाहिल एर्थ कंडिशन सजीव जल उसमें इंक्लोड रहेगा, अभी फसल लोगे तो डाले ही रहे हो, तो आप अपने एक खेत का फसल कार्ड खेत का बनाना एक, जैसे टीका कार्ण होता है ना बच्चों का, धाई साल तक का कार्ड बन जाता है, वैसे कार्ड बनाना, देखते नहीं तो हम करके विते देंगे, और ये आप इतनी प्रक्रिया आपको दो साल करना पड़ेगा, धैरे के शांत, लेकिन जैसी ये प्रक्रिया सुरू करेगे, आपकी मिट्टी मुलाया मोनी सुरू हो जाएगी, बीमारी गटना सुरू हो जाएगा, फसल में लहक और चमाकानी सुरू हो तो उनको भी सब सिखाओ, उमारी ट्रेनिंग में ले आओ, कैसे भी प्रक्रिया, ये तो आपका भला नहीं होना है क्योंकि आप जैडिक कर रहे हो, उपर से फिर केमिकल वाला पानी आगया, ये रामजी के, सब करेंगे तर होगा, बीच में एक जने कर रहे हैं, पाथी लो अब ये हमने बता दिया वहिया कि आपको खेती को सुधार ना है, पर खेती बिगडी क्यों, ये नी समझो कि तो सुधरी रहेगी क्या, फिर बिगड़ जाएगी, तो जैसे एक परसेंट कार्बनिक मेटर आपने कर दिया, उसके बाद आपको पहला काम करना खेत को जलाना जो भी केत का पहरा, भूसा, चारा वापस खेत को देना है, किस रूप में? मल्चिंग करके, सडा के नहीं, मल्चिंग है ने मिट्टी को डखना, जैसी ये अभी मिट्टी, सब एक कचरा उखाळ उखाळ के फेक रहा है, फिर एक महीने फिर कचरा जाएगा, फिर उखाळ फिर दस साल भी ऐसा करेंगे तो कचरा खतमनी होगा, और ये कचरा उखाळ के वहीं बिछा देंगे तो कचरा रहेगा की जाएगा? चला जाएगा, उगे गई नी कचरा, इसको बोलते धक्ती रखना, इसको बोलते अच्छा दन, कभी भी खेत को खुला नी रखो, कभी मत अच्छा दन करने की क्या-क्या फायते हैं? एक तो जो जीवानों हम बढ़ाना चाते हैं, जिसके लिए सब कवायत कर रहे हैं, वो जीवानों जब धका रहेगा तो बढ़ेगा की नी बढ़ेगा? बचा रहेगा तो बढ़ेगा? नमी रहेगी तो बढ़ेगा? बढ़ेगा दूसरी बात है नमी कम रहे मतलब नमी की आओधी बढ़ेगी की नी बढ़ेगी जहां तीन पानी देते हो हां दो पानी में काम है तीसरा है खेत का खाद वापस खेत में चला जाएगा और चौथा सबसे बड़ी समस्या कचर अउगने की वोगने नहीं देखा तो आप कभी भी खेत को ऐसे धाक की रखमा है जो कचर निकल रहा है उसको वहीं रखो और कचर अगर नहीं है तो पडोस की खेत से लेआओ कचर और अपने खेत में दाल दो धक्के रखोगे तो ओधा भी जबर्दस्त बढ़ेगा आप देख लो बढ़े के लिए इसमें एक चीज है मैं कुछ नजा रहा है जैसे हां को है विखिक है हां कर तो आप नहीं है गेहू की केस में वो उसका प्रक्रिया बहुत जादा नहीं रखता है उसको उसकेस में क्य देखिए गेहूं में क्या है गेहूं में गेहूं में क्या है हम गेहूं और बरसी में एक सांत बुआते हैं हां और कटाई करके जब ठ्रेशिंग करते हैं द T दान के पुवाल से पूरा गेहू पहले फेख दो, कटाई होने के पहले, और धान का पुवाल वापस पूरे खेट में फैला दो, उससे गेहू जो है, मल्चे हो जाती है, गेहू बढ़िया उग जाता है, गेहू गाने में कोई दिक्कत नहीं होती, और तीसरा है, मेरा वेक्त गेहू जाती हो है, गेहू उगाना धेले-धिरे बंद कड़ो, क्योंकि गेहू खाना और गेहू उगाना दोनों बड़े अपरात है, गेहू जोह होती है, गेहूं भी वही जड़बुती है धान में गेहूं अच्छा नहीं होता कभी ही होता है क्या होता है क्या देख्येश क्या है सबसे ज़्यादा सिचाहि की ज़रुट किसको होती है इसलिए बांध बनाए गये नदियों का जीवन खतम कर दिया गया बार-बार जोता ही जलवित किसको होती है गेहु को फिर गेहु ऐसेडिक फूर्ड है हमको खाने बिभी नुकसान होगा असेड बनता है गेहु के जगह ज़वार बाजरा मक्का खाये और यहीं लगाने का प्रचलकभी बढ़ाईे गिभू लगाना है तो कनक लगाईए एक हमारे पास वेराइटी जो सोने जैसे चमकती है उसका ओरिजिनल उसको कनक कहा गया वोई असली गिभू है बाकी तो यह जैसे जरसी गाय और देसी गाय और ऐसे ही है उसको भी क्या है हमको कभी भी ऐसे इंटरकाप में लगाना गया दलानी गयर दलानी, गयर दलानी गयर दलानी एक चन्ना के साथ गेहू नहीं साथ में लगाना है हां, किवल गयूं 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 गोई गये तो कचरा फिर होगेंगा और अभी क्या है जब मिट्टी आपकी भुर्बुरी हो जाएगी न तो आप धान का गेहूंग हो लिवाद धान का पूरल फैला दो गिली मिट्टी में गेहूंग फैको और धान का पूरल फैला दो आटोमेटिक धान होग जाता है हाँ गेहूंग जाएगा अभी संभाव नहीं है पलतना नहीं है काटना है किसको कचड़ा को और वहीं बिछा देना उखाड़ो भी मत उखाड़ के वहां रखो गे तो फिर उख जाएगा विट्टी लगी रहेगी काट के वहीं बिछा दो कुछ मत करो उखे गई नहीं कम होगा का सवाल नहीं उख नहीं नहीं जैसे ब्रहम को रख दे है तो नीचे में को चुपता ही जी जैसे मल्चिंग करने से जीवानों पढ़ेंगे खाद मिलेगा अपने आप कचरा नहीं उखेगा उखजाओ बनेगा यह सब फाइदे हैं पानी कम लगेगा ठीक अभी मैं फसल वाइस पूरा आपको बता देता हूं कैसे करना किसमें किसमें क्या है अभी आजकल ऐसे शिप्ट्री लागे हैं जो मित्टी में क्यों चीरा लगा के चना और गेहूं बॉआ देते हैं मेरियां सेकड़ो एकड़न में सुरू हो गया ना रसिन पॉर मैं चीरा जानते हो ना कि वो जो है द्दान के लगे रहतू है चीरा लगके गयम बॉआ देते हैं चना बॉआ देते हैं उपर से उपर से वो बॉप wonder बीच में अ जो ब्रूट्ट में उससे चलाते बड़े हार्वेशकाव से गयम तो बीच में मल्चिंघ पी ओ जाता है गयम का हुआ यहां दान लगाएंगे वहां कि हूँ अच्छा हो गईगी क्योंकि दोड़नों की जड़े कहा होती है वही रहती है जहां दान की जड़े वहीं की जड़े तो यह प्रकर्टी में है न मुसला जड़ और उथला जड़ ऐसा होना चाहिए इसको बोलते है फसल चक्र तो यह दान के बाद चना वाना लगाओ तो यह जड़ जड़ जाता है यह उप्ता इज़ता है उसका जड़ ठीक है? पंजामे जड़ जड़ होता है अब जो है जमी भूमी को जो है यह एक काम तो जलाना नहीं दूसरा काम है कोई फंगिसाइट नहीं डालना किसमें नहीं डालना फंगिसाइट? खेत में याने क्या क्या नहीं डालना? कारबन डाजी, मेंको जेब बाभिष्टी नहीं डालना क्योंकि आपने वहाँ पर मित्र जीओ डाला है फंगस का ट्राइको डर्मा भी डल गया और माईको राइजा उसके बाद फिर फंगिसाइट डालेंगे तो फिर जमीन डे मेंज हो जाएगा फंगस क्योंकि वह तो मित्र और सत्रू दोनों फंगस को खतन करता है तो इसकी जगा क्या करोगे मानल फंगस आगया तो लिक्विड सलफर की डेंचिंग या स्प्रे करना हाँ सलफर लिक्विड फार्म में आता है इसकी यह तो इस्प्रे करना डेंचिंग करना और इसी से अगर ज़रुरत हो तो बिजोप्चार करना क्या है इससे फर्टलाइजर की भी पूर्ती होगी और सलफर क्या है फंगी साइड होता है बहुत अच्छा फंगस भी खतम कर देगा हाँ लिक्विड सल्फर में लेगा ठीक है उपज का टेस्ट भी अच्छा आएगा और आपकी फंगस जो आपके आभी धान में बता रहे थे लिक्विड सल्फर का उप्यों कीजिए मैं आपको फंगस की बात कर रहा हूं जब फंगस लगता है ना जब फंगस भॉर मात्रा में पढ़ जाएगा मांगो तो आप किसान क्या है किसान मजबूर हो जाता फिर केमिकल डाली दे गवागा इसलिए आपसन बता रहे हुँ मैं इदर आप फंगस पंगिसाइड आप कि यूज करें उसके लिए और पूरी विधी रहेगी तो तो एक-दो साल बाद आपको कुछ पंगस पंगस कुछ नहीं आना है पर अभी करेंट की बात बोल रहा हूं मैं आगया पंगस तो फंगिसाइड ना जाएगा